हेलो और वेलकम दोस्तों आज हमारी 15 दिन की डिस्कवर जूलुक व्लॉग सीरीज के दूसरे दिन हम जा रहे हैं एक बेहतरीन जगह कूपप लेक जिसे एलेफंट लेक के नाम से भी जाना जाता है ये जील लगभग 13,000 फीट की उंचाई पर स्थित है और इसे बेडान किसो के नाम से भी जाना जाता है ये जील भारत, चीन और भुटान के बॉर्डर बीच स्थित है और देखने में बहुत ही खुबसूरत है कुपप लेक का सबसे खास फीचर इसका हाथी जैसा आकार है जो हाथी की तरह दिखता है जिसका टेल बाएं तरफ और ट्रंक दाएं तरफ है यहां आकर आप आसपास की खुबसूरती का आनंद ले सकते हैं और प्रकृती के इस अनोखे चमतकार को देख सकते हैं सर्दियों में ये जील पूरी तरह से जम जाती है जो इसकी शान को और भी बढ़ा देता है और आप यहां से बॉर्डर भी देख सकते हैं जेलप लापास जो टॉप लेफ्ट साइड पर है नतूला बॉर्डर जो टॉप चाइनीज बॉच्ट आवर है और दोकलम बॉर्डर जो राइट कॉर्णर पर है यह जील एक सुंदर पर्यटन स्थल होने के साथ साथ भुटान में जलधाका रिवर का हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर का मुख्य स्रोथ भी है तो दोस्तों यह थी कूप अप लेक जो सिल्क रोड के 15 बेस्ट प्लेसेज में शामिल है इसकी हाथी जैसी आकृती, सर्दियों में जमने वाली खुबसूरती और हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्रोथ के रूप में इसका महत्व, इसे एक अनूठा और महत्वपूर्ण डेस्टिनेशन बनाता है थोड़ा रुकिये, क्या आपको पता है कि कूपप का याक गॉल्फ कोर्स दुनिया के सबसे उंचाई पर स्थित गॉल्फ कोर्स के रूप में गिनेस बुक अफ वर्ल्ड रिकॉर्ड से आधिकारिक मान्यता प्राप्त है कल फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्रिपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूले मिलते हैं अगले वीडियो में